हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। मैं हूं पूनम और स्वागत करती हूं एक बार फिर से आपके अपने चैनल maithani vlogs में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ कोई भी एक्स्ट्रा बातें नहीं करने वाली हूँ। एक झटपट बनने वाली और सर्दियों की जो रेसिपी है वो मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो पालक वगैरह है जो मेथी आजकल बहुत मिलती है सर्दियों की सीज़न में, तो इसी का मैं साग बनाऊँगी। और ग्रीन पत्ते ले लिए थे मैंने इनको छाँट कर, तो जो साफ़ सफाई होती है इनको छाँटने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो वही छाँट कर मैंने यहाँ पर ले ली थी और मैंने मिक्स कर कर लिया है। पालक, मेथी और लाई पत्ते थे थोड़े से। तो सारे मैंने सब्जियाँ तीन चार बार धो ली यहाँ पर, क्योंकि यहाँ की मिट्टी में थोड़ा सा रेत रेत जैसे आता है तो अच्छे से धोना पड़ता है। उसके बाद मैंने सब्जी को कटिंग नहीं की, डायरेक्ट मेरी जितनी भी सब्जी थी मैंने सारी एक साथ कुकर में डाल दिया और झटपट से वो बन जाती है ये। पानी इसमें ज़्यादा नहीं डाला मैंने, बस हाफ गिलास पानी डाला, क्योंकि जब ये कुकर सीटी लगाएगा तो जो सब्जी का पानी है वो ऑटोमेटिक इसमें छूट जाएगा। और मैंने इसमें चार से पाँच सीटी लगा ली थी। तो अभी मैं आप लोग को कुकर खोल कर दिखाती हूँ कि जितना कुकर भर रखा था एकदम फुल भर गया था। दो लीटर का कुकर है मेरा, ये ज़्यादा बड़ा नहीं है। और देखिए ये सब्जी अच्छे से गल गई है और मैंने इसमें आधा गिलास पानी डाला था, लेकिन फिर भी इसमें पानी काफ़ी हो गया। इस सब्जी ने अपना पानी छोड़ दिया था। और अब मैं इस सब्जी को ठंडा कर लूँगी। ठंडा होने के बाद, मतलब हल्की सी गर्म थी तो मैंने इसको मिक्सी के जार में पीस लिया। इसको फ्रेंड्स मिक्सी के जार में पीसते टाइम मैंने पहले लहसुन और अदरक और हरी मिर्ची भी थोड़ा बहुत इसके साथ पीस लिया था। वो क्लिप थोड़ा सा मेरे से डिलीट हो गई, तो मैं ऐसे आप लोग को बता रही हूँ। डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर लिया है टमाटर और इसके ऊपर में मैंने टमाटर का जो पेस्ट था वो बना लिया था और इसके ऊपर में मैं डाल रही हूँ ड्राई मसाले, सूखे वाले जो हमारे बेसिक होते हैं, नमक, मिर्ची, हल्दी और धनिया। तो इसको मैं अच्छे से टमाटर में मिला लेती हूँ और थोड़ा सा जब तक मैं फ्राई करूँगी लहसुन प्याज तो यहाँ पर मसाले भीग जाएंगे। और यहाँ पर लिया है मैंने मेन इसका जो स्वाद आता है ये है बेसन। एक छोटी कटोरी भरकर मैंने बेसन लिया है, छोटी सी कटोरी थी, मतलब दो से तीन बड़े चम्मच रहे होंगे। और अभी मैं फ्राई कर लेती हूँ इसको। तो कढ़ाई में डाल रही हूँ मैं सरसों का तेल और तेल गर्म होने के बाद इसमें डालूंगी मैं हमारा जो जखिया होता है लोकल जीरा। जखिया आप लोग के पास नहीं होगा, जीरा भी डाल सकते हैं। उसके बाद डालूंगी मैं यहाँ पर हींग, और हींग का तड़का बहुत अच्छा लगता है इन सब्जियों में। उसके बाद मैंने तेज़ पत्ता डाला और लहसुन अदरक का मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पेस्ट बचा कर भी रखा था तो वो डाल दिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट फ्राई करने के बाद यहाँ पर डाल दूंगी मैं प्याज। और फ्रेंड्स, हम लोग हरी सब्जियाँ वगैरह बनाते हैं तो सर्दियों में बहुत मिलती है सब्जियाँ, तो खा खा कर इनको बोर से हो जाते हैं। तो थोड़ा सा इनका मिक्स जो है वो सब मैंने सारे जो पत्ते हैं मिक्स लिए हैं और मिक्स में इनका थोड़ा टेस्ट भी अलग हो जाता है। और पीस कर बनाने से फिर इसमें मैंने बेसन डाला है तो उसका भी अलग फ्लेवर आता है। जब लहसुन प्याज हमारे यहाँ पर फ्राई हो गया तो उसके बाद बेसन डाल दूंगी और जो भी बेसन का कच्चापन है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। तो बेसन को अच्छे से मैं फ्राई कर लेती हूँ और फ्राई होते होते इसकी स्मेल होती है जैसे लड्डू बनने जैसी स्मेल आती है, बेसन के लड्डू बनते हैं ना। और हाँ, अगर आप लोगों ने बेसन के लड्डू की रेसिपी नहीं देखी तो मेरे चैनल पर जाकर देखिए, वो भी मैंने अपलोड कर रखी है। अभी बेसन यहाँ पर फ्राई हो गया मेरे, क्योंकि झाग झाग जैसे हो गया है।
अब मैं इसमें डाल देती हूँ जो मसाले थे टमाटर और मैंने जो भी टमाटर में मसाले मिलाकर रखे थे और इनको भी ठीक से फ्राई कर लूँगी। बेसन डाल रखा है इसमें तो इस वजह से देखिए कैसे पूरी कढ़ाई से मसाले एक जगह में इकट्ठे हो गए हैं। अब जो सब्ज़ी में पानी था एक्स्ट्रा, उसी पानी को लूँगी मैं थोड़ा सा और इसमें डाल दूँगी तो वो मसाले मेरे हैं जो वो अच्छे से फ्राई हो जाएँगे। अब जैसे जैसे मेरे मसाले पक रहे हैं तो सब्ज़ी गाढ़ी गाढ़ी हो रही है क्योंकि इसमें बेसन डाल रखा है। पहले बेसन इकट्ठा हो गया था और पानी डालते ही बेसन फूलने लग गया और मसाले देखिए कितने गाढ़ी गाढ़ी से लग रहे हैं। और इसी तरह से इस मसालों को मैं अच्छे से पका लूँगी और अब डालूँगी इसमें मैं जो मैंने जो हरी सब्ज़ी है उसको पीस करके रखा है तो सारी इसमें सब्ज़ी मिला लेंगे और इसको भी ठीक से फ्राई कर लेना है। वैसे तो ये सब्ज़ी ऑलरेडी पक रखी है क्योंकि इस पर सीटी लगाया है, लेकिन फ्राई का जो टेस्ट होता है वो बहुत अलग टेस्ट होता है और काफ़ी इसका स्वाद बढ़ भी जाता है। और जो हमने इसमें मसाले ऐड किए वो पूरे अपना फ्लेवर इसमें छोड़ देंगे। और इसके बाद मैं लास्ट में इसमें जब ये पक जाएगी तो इसके बाद लास्ट में इसमें हरा धनिया डालूँगी और खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो आप लोग भी ऐसे बनाते हैं, नहीं बनाते कमेंट्स में ज़रूर बताना और रेसिपी आपको कैसे लग रहे हैं तो वो भी कमेंट्स में बताना। अगर आप लोगों ने सब्ज़ी ट्राई नहीं की तो एक बार ज़रूर ट्राई करें और हम इस सब्ज़ी को चावल और रोटी के साथ भी खा सकते हैं। जो इसका सूप है वो हम अपने हिसाब से रख सकते हैं, थोड़ा पतला या गाढ़ा। वैसे हल्की सी गाढ़ी ये सब्ज़ी अच्छी लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ और फिर मिलते हैं आप लोग के साथ नई वीडियो में नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।